हरे कृष्णा। भगवत Srimad Bhagavatam अध्याय वन फ्रॉम कैंटो वन और श्लोक नंबर है आठ। वेत्थ त्वं सौम्य तत्सर्वं तत्त्वतस्तद् अनुग्रहात् ब्रूयुः स्निग्धस्य शिष्यस्य गुरवो गुह्यमप्युत। अनुवाद और तात्पर्य श्रील प्रभुपाद के द्वारा श्रील प्रभुपाद की जय। अनुवाद में ऋषिया जो है इसमें बोल रहे हैं, और चूँकि आप विनीत है, आपके गुरुओं ने एक सौम्य शिष्य जानकर आप पर सभी तरह से अनुग्रह किया है, अतः आप हमें वह सब बताएँ जिसे आपने उनसे वैज्ञानिक ढंग से सीखा है। तो एक विनीत शिष्य किसी भी गुरु को प्रिय होते हैं। एक जो बहुत सिंसियर, सीरियस और बहुत ही पोलाइट डिसाइपल है, शिष्य है, तो गुरु उन पर विशेष अनुग्रह करते हैं। जैसे अर्जुन, अर्जुन बहुत ही विनम्र होने के साथ साथ बहुत सिंसियर भी थे। वो विद्या को प्राप्त करने के लिए मेहनत भी करते थे। जैसे उनको, उन्होंने एक बार क्या हुआ, रात्रि का समय था तो पांचों भाई भोजन कर रहे थे, इतने में से लैंप बुझ गया। तो उस समय लैंप को जलाने में बस थोड़ा ही समय लगा माता कुंती को। उसी देर में सबने देखा कि उनके थाली में से जो आहार था वो गायब हो गया, खाना। और किसने खाया? भीम ने। तो अर्जुन बहुत हैरान रह गया कि कैसे भीम अंधकार में भी खा सकता है। मतलब अंधकार में तो हम खुद के हाथ को ही नहीं देख सकते, तो अंधकार के कारण हम रुक जाते हैं, अंधकार में हम खाते नहीं हैं। पर भीम ने किसी को पता नहीं चला और सबके वहाँ से खा लिया। ऐसा कैसे होता है? जब गुरु से वो ये प्रश्न करते हैं द्रोणाचार्य से, तो द्रोणाचार्य कहते हैं क्योंकि उसमें उसका इंटरेस्ट है, तो इसीलिए वो उसमें पारदर्शिता भी प्राप्त किया। तो फिर अर्जुन सोचा कि जब भीम अंधेरे में खा सकते हैं तो मैं अंधेरे में तीर भी चला सकता हूँ। तो वो अंधेरे में तीर चलाने का प्रैक्टिस करने लग गया। तो इस प्रकार अर्जुन भी गुरु की कृपा से जब गुरु ने देखा तो गुरु ने उनको ट्रेनिंग भी दिया। तो अर्जुन भी इस प्रकार जो है बिना देखे भी जो है तीर चलाने में माहिर बन गए। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि द्रोणाचार्य जो है विशेष अनुग्रह भी करते हैं अर्जुन को, वो सब ज्ञान भी देते हैं जो बाकी सभी जनरल शिष्य को नहीं देते हैं। अर्जुन और अपने पुत्र अश्वत्थामा को देते हैं, जैसे कि ब्रह्मास्त्र का ज्ञान है और बहुत प्रकार के जो ज्ञान है। तो एक गुरु अपने उस शिष्य के प्रति बहुत अनुग्रहित होते हैं जो बहुत सिंसियर है और बहुत मेहनत भी करते हैं, साथ साथ बहुत ही पोलाइट है, उसमें अहंकार नहीं है, विनम्र है। तो इसमें बता, इसमें सूत गोस्वामी का गुणगान करते हुए ऋषिगण कहते हैं कि आप अत्यंत विनीत हैं और आपके जो गुरु हैं, जैसे बहुत सारे शिक्षा गुरु होते हैं, शिक्षा प्रदान करते हैं, तो बोलते हैं आपके गुरुओं ने आपको सौम्य शिष्य जानकर जो है आप पर बहुत ज़्यादा अनुग्रह किया है। तो इस प्रकार से जो है वैज्ञानिक ढंग से जैसे आपने सीखा है तो ऐसे ही हमें भी बताइए। तात्पर्य में बताते हैं श्रील प्रभुपाद, आध्यात्मिक जीवन की सफलता का रहस्य गुरु को प्रसन्न करने तथा उनके शुभाशीष प्राप्त करने में है। श्रील विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर ने गुरु के विषय में अपने सुप्रसिद्ध आठ श्लोकों में इस प्रकार गाया है कि मैं अपने गुरु के चरणारविंद को नमस्कार करता हूँ, उनको तुष्ट करके ही कोई भगवान को प्रसन्न कर सकता है। आप देखिए, साधारण ए बी सी डी सीखने के लिए भी हमें गुरु की आवश्यकता होती है। तो अगर हम मम्मी से सीख रहे हैं, मम्मी पापा से, तो मम्मी पापा ही हमारे गुरु है ए बी सी डी का। टीचर्स से सीख रहे हैं तो टीचर्स है वो हमारे शिक्षा गुरु। तो इस प्रकार आप सोचिए, आध्यात्मिक ज्ञान को सीखने के लिए क्या हमें कोई गुरु की आवश्यकता नहीं है? बहुत आवश्यकता है, क्योंकि आध्यात्मिक विषयों को समझना और भी कठिन है। तो इसलिए हमें गुरु की आवश्यकता होती है, प्रामाणिक गुरु की, जो वैष्णव प्रामाणिक गुरु हो, और प्रामाणिक गुरु को प्रसन्न करने से हम उनकी कृपा प्राप्त करते हैं। प्रामाणिक गुरु को कैसे प्रसन्न कर सकते हैं? जब हम भक्ति में सिंसियर होंगे और श्रद्धापूर्वक और ध्यानपूर्वक गुरु की जो इंस्ट्रक्शंस है उसको फॉलो करेंगे, उनकी कथा को सुनेंगे, तो शुभाशीष प्राप्त होगा। गुरु को प्रसन्न करके ही हम गुरु और कृष्ण दोनों की कृपा प्राप्त कर सकते हैं। और कृष्ण हमारे ऊपर कितना प्रसन्न है वो हम कैसे जान सकते हैं कि गुरु हम पर कितना प्रसन्न है। तो प्रामाणिक गुरु अपने शिष्य को कृष्ण की सेवा में लगाते हैं और एक पाखंडी गुरु शिष्य को अपने सेवा में लगाते हैं या एक्सप्लॉइट करते हैं। कहने का तात्पर्य है कि उनसे कोई जो है भौतिक चीज़ों के प्रति जो है वो उनका उसको बढ़ाते हैं बल्कि। और प्रामाणिक गुरु शुद्ध भक्ति की ओर जो है इच्छाओं को, शुद्ध भक्ति की और आध्यात्मिक इच्छाओं को बढ़ाते हैं, जिससे कि वो भगवत धाम प्राप्त हो। तो आध्यात्मिक जीवन की सफलता का रहस्य किसके हाथ में है? गुरु की प्रसन्नता के ऊपर है, गुरु के हाथ में है। इसलिए विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर ने जो गुरुवाष्टक लिखा है, जिसमें आठ आठ श्लोक है, तो उसमें वो बोलते हैं, इसलिए जो पहला जैसे स्टैंजा है पहला, संसार दावानल लोक त्राणाय कारुण्य घन घन त्वं प्राप्तस्य कल्याण गुणार्णवस्य वंदे गुरु श्री चरणारविन्दम। तो गुरु को नमस्कार करता हूँ, ऐसा वो पूरे उसमें स्टैंजास में जो है गाते हैं, क्योंकि गुरु को तुष्ट करके ही कोई भगवान कृष्ण को तुष्ट कर सकता है, अन्य कोई उपाय नहीं है। कृष्ण अर्जुन को आदि पुराण में कहते हैं कि जो मेरे प्रत्यक्ष शिष्य है, उन प्रत्यक्ष भक्त है, उनको मैं भक्त नहीं मानता। जो मेरे भक्त के भक्त है, उन्हीं को मैं भक्त मानता हूँ। तो इसलिए गुरु का अधीन होना ही पड़ेगा। गुरु के अधीन होकर ही हम कृष्ण को तुष्ट कर सकते हैं। और जब गुरु अप्रसन्न रहते हैं तो आत्म साक्षात्कार के मार्ग में विघ्न ही विघ्न आते हैं। इसलिए आध्यात्मिक गुरु जिन्होंने हमें कृष्ण दिया है, कृष्ण का ज्ञान दिया है, उनको कभी भी अप्रसन्न नहीं करना चाहिए या हमारे हृदय में उनके प्रति कभी बुरी भावना भी पैदा नहीं होने देना चाहिए। फिर हमारा आध्यात्मिक प्रगति में विघ्न ही विघ्न आएगा। अतः यह आवश्यक है कि शिष्य अपने प्रामाणिक गुरु के प्रति आज्ञाकारी तथा विनीत हो। गुरु की आज्ञा का पालन करना चाहिए, क्योंकि जो एक प्रामाणिक गुरु है वो हमें कृष्ण की सेवा में लगाते हैं और कृष्ण की सेवा में लगा लगाने से हमारा ही कल्याण होता है। वो एक्चुअली हमें मदद करते हैं। तो इसलिए गुरु का अगर कोई दंड भी देते हैं गुरु हमें डिसिप्लिन करने के लिए, तो उसको भी गुरु की कृपा समझना चाहिए, क्योंकि इससे हमारे ही प्रगति करने के लिए, जैसे कि छोटे बच्चे को टीचर स्ट्रिक्ट करते हैं थोड़ा, वो स्टूडेंट्स की प्रगति के लिए, ताकि वो जो है अच्छे से जो पाठ्यक्रम को पढ़े। तो अतः यह आवश्यक है कि शिष्य अपने प्रामाणिक गुरु के प्रति आज्ञाकारी हो, विनम्र हो, और श्रील सूत गोस्वामी शिष्य के इन सारे गुणों से ओतप्रोत है। तो एक अच्छे शिष्य शिष्य ही एक्चुअली अच्छा गुरु बन सकते हैं, ये भी प्रामाणिक गुरु की योग्यता है। तो अगर हमें पहले, अगर हमें अच्छा वक्ता बनना है तो अच्छा श्रोता बनना पड़ेगा। So a good listener can be a good speaker, है ना। ठीक उसी प्रकार से तो सूत गोस्वामी में समस्त गुण था अच्छे शिष्य का, अतः उन पर विद्वान तथा स्वरूप सिद्ध श्रील व्यासदेव तथा अन्य गुरुओं की कृपा दृष्टि थी। समस्त गुरु परंपरा का हम आशीर्वाद प्राप्त करते हैं अगर हम गुरु के प्रति विनम्र रहते हैं, आज्ञाकारी रहते हैं। तो नैमिषारण्य के मुनियों को पूर्ण विश्वास था कि श्रील सूत गोस्वामी प्रामाणिक भक्त है, इसलिए वे उनसे सुनने के लिए उतावले थे। तो उनको पूर्ण विश्वास था इस बात पर। तो यही इस आठवां श्लोक का सारांश है, तात्पर्य है। धन्यवाद। हरे कृष्णा।